नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Veterinary Classes यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं र्यूमन एसिडोसिस के बारे में या फिर एसिडिक इंडाइजेशन के बारे में, ठीक है, जो कि गाय, बुफेलो या फिर शीप में बहुत ज़्यादातर देखने को मिलती है, ठीक है दोस्तों। तो गाइस, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि क्या आपको इसमें अपने एनिमल को traetment देना है, ठीक है, फिर इसके बाद कैसे डायग्नोस करना है, ठीक है, और ए टू जेड सब कुछ हम अब मतलब ruminal acidosis के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो गाइस, अगर आप Veterinary Classes यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और गाइस, अभी तक जिन्होंने हमारे मेंबरशिप को ज्वाइन नहीं किया है तो सब्सक्राइब वाले जो साथ में होता है वहाँ पर आपको ज्वाइन का ऑप्शन दिखेगा, तो वहाँ से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो गाइस, पशुओं में ruminal acidosis, ठीक है, तो दोस्तों पशुओं में ruminal acidosis जो है यह मेटाबॉलिक डिजीज़ है, ठीक है, जो कि गायों में और शीप में मतलब सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। तो गाइज़, इसमें क्या होता है कि जो र्यूमन की पीएच होती है, ठीक है, वैसे तो गाइज़ र्यूमन की नॉर्मल पीएच जो होती है वो 6.5 से लेकर 7.0 तक होती है, ठीक है, ये जो है नॉर्मल रहती है। अगर एनिमल की र्यूमन की जो पीएच है वो लेस हो जाती है, यानी कि पाँच हो जाती है या फिर पाँच से कम हो जाती है, चार या फिर तीन हो जाए, ठीक है, तो पशु में एसिडोसिस की समस्या आ जाती है, ठीक है, तो फिर आपके पशु में जो है ruminal acidosis हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और गाइज, आपको याद रखना है कि यह एक मेटाबॉलिक डिजीज़ है, ठीक है फ्रेंड्स। मेटाबॉलिक डिजीज़ दोस्तों शरीर में जो भौतिक और रासायनिक जो होती है समस्याएं, ठीक है, तो वो जो है मेटाबॉलिक डिजीज़ में आती हैं, ठीक है। कई बार भौतिक और रासायनिक में जो है असंतुलन पैदा हो जाता है, ठीक है। तो गाइज़, अब हम बात करते हैं कि इसके आपके पशु में जो ruminal acidosis होता है, दो प्रमुख कारण आपके पशु में देखने को मिलते हैं। एक तो ये है कि मतलब एनिमल का जो र्यूमन है, ठीक है, वो मूवमेंट करना बंद कर देगा, ठीक है, वो मतलब ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर पाएगा, उसमें जो है मतलब गैस वगैरह भी भरना जो है स्टार्ट हो जाएगी, थोड़ी बहुत bloat की समस्या भी इसमें एनिमल को आ जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों इसमें क्या होता है कि दूसरा कारण इसमें ये होता है कि अम्लता में परिवर्तन, यानी कि जो एसिड होता है, ठीक है, वो भारी मात्रा में पशु के र्यूमन में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। बहुत सारा एसिड जो है उत्पन्न होने लगता है एनिमल के र्यूमन में। और जो र्यूमन की वॉल होती है, ठीक है, वो जो है उस एसिड को अवशोषित कर लेती है, ठीक है। और फिर जो एसिडोसिस होता है वो बहुत खतरनाक स्थिति पशु में उत्पन्न कर देता है। इसे हम मेटाबॉलिक एसिडोसिस भी कहते हैं, ठीक है। और गाइज अगर मतलब ये काफ़ी ख़तरनाक जो होता है, अगर ये पशु को मतलब ट्रीटमेंट नहीं मिला है, ठीक है, या फिर बहुत ख़तरनाक हो गया, तो आपके एनिमल की जो है र्यूमन एसिडोसिस से बिल्कुल डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि इसमें आपके पशु में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो गाइस सिम्टम्स में आपके एनिमल में ये आएगा कि एक तो पशु जो है, पशु का जो वज़न है वो लॉस हो जाएगा, ठीक है, और पशु डिप्रेशन में चला जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और पशु को बहुत सारा मतलब दस्त होगा, यानी कि डायरिया जो है आपके पशु को हो जाएगा, ठीक है। फिर पशु को हार्ट पेन भी हो सकती है, ठीक है, पशु के हृदय में दर्द हो सकता है, ठीक है, पशु को शॉक वगैरह जो है हो सकता है। और गाइज़ इसमें क्या होगा कि आपके पशु की जो रेस्पिरेशन रेट होती है, पल्स रेट और रेस्पिरेशन रेट, ठीक है, मतलब ये जो होता है ये इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। और क्या होता है कि पशु का जो टेम्परेचर है वो हाई या फिर लो इसमें चलता रहता है, ठीक है, कई बार इंक्रीज़ हो जाएगा, कई बार लॉस हो जाएगा, ठीक है। और गाइस मतलब पशु में आलस्य आ जाएगा, मूवमेंट पशु बहुत कम करेगा, ठीक है, एक ही जगह पर करारेगा बार बार, ठीक है। और पशु जो है बिल्कुल मतलब भोजन तो बिल्कुल भी नहीं खाएगा, ठीक है, ठीक। तो ये पशु में मतलब इसके सिम्टम्स आपको देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये जो बीमारी है, ठीक है, ये किस वजह से होती है। दोस्तों क्या होता है कि जो एसिडोसिस होता है, जैसे कार्बोहाइड्रेट युक्त जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, जो कि जल्दी पशु में डाइजेस्ट हो जाती है, ठीक है, तो बहुत अत्यधिक जैसे कि जौ हो गया, ठीक है, तो ये जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है और पशु को जो है जल्दी डाइजेस्ट होने की वजह से पशु इन चीज़ों को मतलब खाता ही रहता है, ठीक है, पशु रुकता नहीं है और ज़्यादा खाने की वजह से फिर पशु में र्यूमन एसिडोसिस हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट युक्त जैसे कि जौ हो गया, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। और कई बार दोस्तों जो एनिमल होते हैं वो मिठाई वगैरह खा लेते हैं, ठीक है, मतलब जिनमें कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है, तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो गाइस अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की कि र्यूमन एसिडोसिस अगर हो जाता है तो एनिमल को क्या ट्रीटमेंट देनी चाहिए। तो गाइस वैसे अगर आप थ्योरी बेस पे चलेंगे तो थ्योरी बेस में नो स्पेसिफिक ट्रीटमेंट बताया है, ठीक है, मतलब कोई ट्रीटमेंट नहीं है इसका विशेष रूप से। लेकिन दोस्तों इसमें जो एनिमल में जो ट्रीटमेंट चलता है, ठीक है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट जो है आप अपने एनिमल को दे सकते हैं। लिक्विड फॉर्म में भी आता है और पाउडर फॉर्म में भी आता है, ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। तो आप इसको सौ ग्राम जो है दे सकते हैं दिन में दो या तीन बार, ठीक है, अपने पशु को दे सकते हैं। लिक्विड फॉर्म में आपको क्या करना है कि 200 ग्राम जो आरएल लिक्विड आता है, ठीक है फ्रेंड्स, सेलाइन आता है, उसको जो है आरएल के साथ जो है आरएल आपको दो तीन लीटर अपने पशु को आईवी रूट के द्वारा दे देना है और उसमें आप जो है ये जो सोडियम बाइकार्बोनेट लिक्विड में आता है इसको मिला सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ आप अपने पशु में मल्टीविटामिन के तौर पर हाईवेट प्लस इंजेक्शन भी आता है, ठीक है, तो हाईवेट प्लस इंजेक्शन भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। जैसे कि अगर बड़ी गाय भैंस है तो आप उसको पंद्रह M L I am route के द्वारा दे सकते हैं, ठीक है। फिर अगर जैसे काफ है, गोट है, शीप है, ठीक है, तो इनको आप जो है पाँच M L intramuscular Hivet plus injection दे सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों एक र्यूमन आर एस पाउडर भी आता है, ठीक है, तो उसकी मात्रा भी आप दे सकते हैं पचास साठ ग्राम जो है आप अपने पशु को खिला सकते हैं, दिन में सुबह खिला सकते हैं और शाम के टाइम भी खिला सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपके पशुओं में काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। और इसके बाद दोस्तों जो बायोबूस्ट बोलस आती हैं, ठीक है, ये आपको मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी, क्योंकि ये जो बायोबूस्ट है ये आपको हर मेडिकल स्टोर में वेटनरी डिस्पेंसरी में देखने को मिल जाएगी। तो बायोबूस्ट बोलस भी आप जो है क्या कर सकते हैं कि दो बोलस, अगर एनिमल की कम स्थिति ख़राब है तो आप दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम के टाइम दे सकते हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा है तो आप जो है चार बोलस जो है दे सकते हैं एक टाइम में अपने पशु को, ठीक है। दाले दाने या फिर चारे के साथ मिलाकर आप पशु को खिला दीजिए, ठीक है। और दोस्तों इसमें प्रिवेंशन एंड कंट्रोल में आपको ये रखना है कि कार्बोहाइड्रेट युक्त जो फाइबर और नॉन फाइबर का मतलब ठीक से संतुलन बना रहे, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट युक्त अगर आप भोजन देते हैं एनिमल को तो बिल्कुल सही मात्रा में दें, बहुत अधिक पशु को ये चीज़ें ना खिलाएं, ठीक है। तो गाइज़ ये है र्यूमन एसिडोसिस, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट रहता है इसके बारे में तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करें और Veterinary Classes यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।